ग्रामीण सफाई कर्मचारियों ने दूसरे दिन भी भट्टूकलां में धरना दे पंचायत मंत्री देवेंद्र बबली के खिलाफ नारेबाजी की। ग्रामीण सफाई कर्मचारियों ने यूनियन के आह्वान पर दूसरे दिन बुधवार को भी भट्टूकलां खंड विकास एवं पंचायत कार्यालय प्रांगण में धरना दे पंचायत मंत्री देवेंद्र बबली के खिलाफ नारेबाजी की। दूसरे दिन का धरना प्रदर्शन ब्लॉक प्रधान रविंद्र कुमार की अध्यक्षता में आयोजित किया गया। धरने का संचालन जिला प्रधान सुनील कुमार ने किया। मुख्य वक्ता के रूप में जिला सचिव बेगराज ने कर्मचारियों को संबोधित करते हुए कहा कि गांव में लगभग पंद्रह साल से सफाई कर्मचारी गांव की सफाई का कार्य कर रहे हैं, लेकिन किसी भी मंत्री ने ग्रामीण सफाई कर्मचारी की समस्याओं के लिए कोई ठोस कदम नहीं उठाए। गांव में करीबन पंद्रह साल हो गए हैं सफाई कर्मचारियों को काम करते हुए। पंद्रह सालों में गांव का विकास और गांव में नालियों और नालों का विकास दोगुना हुआ हो गया, मगर गांव में किसी भी सफाई कर्मचारी की अब तक कोई संख्या नहीं बढ़ी है, बल्कि जो कर्मचारी मृत्यु हो गई उनकी जगह पर भी कोई नया कर्मचारी नहीं लगाया गया। गांव में कूड़ा करकट इकट्ठा करने के लिए भी गांव में जगह दूर है और न ही इन्हें कोई अच्छे औजार दिए गए हैं। गांव और शहर में लगे सफाई कर्मचारियों की रात दिन का फर्क है, जबकि गांव में शहर के कर्मचारियों से काम ज़्यादा है और गांव वाले सफाई कर्मचारियों की संख्या शहर से सफाई कर्मचारियों की संख्या में बहुत कम है। ग्रामीण सफाई कर्मचारी यूनियन की मांग को मंत्री जी को उनकी मांग को अति शीघ्र सुनकर शहर में लगे हुए सफाई कर्मचारियों की तर्ज पर उनकी संख्या बढ़ाई जाए और उन्हीं की तरह मूलभूत सुविधाएं प्रदान की जाए। धरने में सभी ब्लॉक कमेटी ग्रामीण सफाई कर्मचारी सदस्य मौजूद रहे। गांव ढिंगसरा से भट्टूकलां तक डीएसपी के नेतृत्व में 16 जून को नशे के प्रति जागरूकता रैली का होगा आयोजन। गांव ढिंगसरा में भट्टूकलां तक डीएसपी के नेतृत्व में 16 जून को नशे के प्रति जागरूकता रैली का आयोजन होगा। बुधवार को यह जानकारी देते हुए थाना प्रभारी राज महेंद्र ने बताया कि जिला पुलिस कप्तान के निर्देशानुसार नशे के प्रति जन जन को जागरूक करने को लेकर विभिन्न संस्थाओं के साथ लेकर पुलिस साइकिल यात्रा के माध्यम से जागरूकता रैली का आयोजन कर रही है। इसी के तहत गांव ढिंगसरा से भट्टूकलां तक उप पुलिस अधीक्षक चंद्रपाल के नेतृत्व में 16 जून को प्रातः साढ़े पाँच बजे से ढिंगसरा से जागरूकता रैली के रूप में साइकिल पर यात्रा शुरू होगी, जिसका समापन भट्टूकलां में किया जाएगा, ताकि नशे के खिलाफ चल रही इस मुहिम को सफल कर इस पर अंकुश लगाया जा सके।
गांव भट्टूकलां के श्री कृष्ण गौशाला में 18 जून को रक्तदान शिविर का होगा आयोजन। गांव भट्टूकलां की श्री कृष्ण गौशाला में 18 जून को रक्तदान शिविर का आयोजन होगा। यह जानकारी देते हुए बुधवार को गौ सेवक आदमपुर निवासी राजेश कुमार ने बताया कि 18 जून शनिवार को सुबह 9 से 12 बजे तक रक्तदान शिविर का आयोजन होगा। उन्होंने बताया कि सभी गौ भक्तों व ग्रामीण जन सहयोग के चलते इस शिविर का आयोजन किया जा रहा है, जिसमें फतेहाबाद से स्वास्थ्य विभाग की टीम इस रक्तदान शिविर में अपनी सेवाएं देंगी। यहां आयोजित होने वाले इस रक्तदान शिविर की तैयारियां जोर शोर से शुरू कर दी गई हैं, जिसमें रक्तदाता बढ़ चढ़कर भाग लेंगे।